तो आज के इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूँ लॉर्ड हेस्टिंग्स, लॉर्ड एमहर्स्ट और लॉर्ड विलियम बेंटिक के इतिहास के बारे में। तो इन तीनों का इतिहास मैं इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूँ। और जो लोग अपने नोट्स बनाना चाहते हैं तो उनके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट की लिंक दी गई है, तो वो वहाँ से जाके अपने नोट्स बना सकते हैं। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं Lord Hastings, Lord Amherst, Lord William Bentinck के इतिहास के बारे में। तो वीडियो की शुरुआत यहाँ से करेंगे, लॉर्ड हेस्टिंग्स का इतिहास। लॉर्ड हेस्टिंग्स का जन्म 9 दिसंबर सत्रह सौ चौवन को आयरलैंड के काउंटी डाउन में हुआ था। ये जन्म निश्चित नहीं होता है, हर किताब में आपको ये अलग-अलग मिलेगा। लॉर्ड हेस्टिंग्स का पूरा नाम फ्रांसिस रॉडन हेस्टिंग्स था। लॉर्ड हेस्टिंग्स के कार्यकाल में हस्तक्षेप नीति का पूरी तरह से त्याग कर दिया गया था। ये लाइन आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि हस्तक्षेप नीति को खत्म कर दिया गया था किसके शासनकाल में? लॉर्ड हेस्टिंग्स के शासनकाल में। लॉर्ड हेस्टिंग्स के कार्यकाल के दौरान ही गोरखा युद्ध हुआ था और ये युद्ध 1814 से लेकर 1816 के मध्य में ये चला था। और फिर बाद में सुगौली की संधि हुई थी। ये संधि किस किस के मध्य में हुई थी? अंग्रेजों और नेपाल के राजा के मध्य में हुई थी। लेकिन इस संधि पर हस्ताक्षर किसके किए गए थे? हस्ताक्षर किए गए थे 2 दिसंबर 1815 को नेपाल के उस समय के राजगुरु जगराज मिश्र और अंग्रेज लेफ्टिनेंट पेरिस ब्रॉडशॉ ने इस पर हस्ताक्षर किए थे। और 4 मार्च 1816 को इस संधि को अनुमोदित किया गया था। अब बात करते हैं सुगौली संधि की प्रमुख शर्तों पर। नंबर 1, अंग्रेजों को कुमायूं, गढ़वाल, हिमालय का तराई क्षेत्र और सिक्किम का क्षेत्र प्राप्त हो गया था। नंबर 2, काठमांडू में एक अंग्रेज रेजिडेंट रहने लगा था। तो काठमांडू किसकी राजधानी है? नेपाल की राजधानी है। नंबर 3, ब्रिटिश सेना में गोरखाओं को भी भर्ती करने की अनुमति दी गई थी सुगौली संधि के तहत। नंबर 4, ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के राजा के मध्य हमेशा मित्रता और शांति रहेगी। सुगौली एक जगह का नाम है जो आधुनिक बिहार के चंपारण जिले में है। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है और इसी जगह के नाम पर इस संधि का नाम सुगौली संधि पड़ा था। लॉर्ड हेस्टिंग्स के कार्यकाल में ही पिंडारियों का दमन किया गया था। अब बात करते हैं कि कौन थे पिंडारी। इसके बारे में आपको बता दूं कि कुछ इतिहासकारों ने इसकी परिभाषा अलग लिखी हुई है और मैंने यहाँ पे वो परिभाषा लिखी है जो मुझे अधिकतर किताबों में मिली हुई है।
सत्रह में लॉर्ड वेलेजली के द्वारा शुरू की गई सहायक संधि से अनेक भारतीय सैनिक बेरोजगार हो गए थे, क्योंकि देसी राजा तथा नवाबों ने अपने राज्य में अंग्रेजी सेना रखना शुरू कर दी थी। बेरोजगार भारतीय सैनिकों ने क्या किया कि लूट, चोरी, डकैती करना शुरू कर दिया था, जिससे अंग्रेजों को बड़ी परेशानी हुई, क्योंकि अधिकतर माल अंग्रेजों तथा नवाबों का ही लूटा जाता था। अंग्रेजों ने इन्हीं चोरी, लूट और डकैती करने वालों को पिंडारी का नाम दिया था, जिसका अर्थ लुटेरों का समूह होता है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि पिंडारी कौन थे। वैसे पिंडारी शब्द न हिंदी भाषा का, ना है फारसी का, ना है उर्दू का, ये है मराठी भाषा का शब्द। लॉर्ड हेस्टिंग्स के ही कार्यकाल में पेशवाओं का अंत हुआ था, क्योंकि कोरेगांव युद्ध तथा अस्सी युद्ध में हारने के बाद अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय ने 18 जून 1818 को सर मालकम के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। अगर आपको पेशवाओं का इतिहास पढ़ना है तो उसकी लिंक या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या वो वीडियो इस वीडियो के अंत में मिल जाएगा, तो उसे आप देख सकते हो। पेशवा बाजीराव द्वितीय को वार्षिक पेंशन पर कानपुर के पास बिठूर नामक स्थान पर भेज दिया गया था और उनके राज्य को छत्रपति शिवाजी महाराज के वंशज प्रताप सिंह को सौंप दिया गया था। लॉर्ड हेस्टिंग्स ने अपने निजी कोष से कलकत्ता के निकट कई वर्नाक्यूलर स्कूल भी खुलवाए थे। लॉर्ड हेस्टिंग्स के ही शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारकों ने क्या किया था कि श्रीरामपुर से समाचार दर्पण नामक साप्ताहिक समाचार पत्र की शुरुआत की थी। लॉर्ड हेस्टिंग्स ने पंजाब और आगरा प्रांत में महालवाड़ी प्रथा को लागू किया था। लगान वसूलने की ज़िम्मेदारी किसको दी गई थी? नंबरदार को दी गई थी। नंबरदार को आम बोलचाल की भाषा में लंबरदार भी कहा जाता है। और ये कौन होता था? ये ग्राम समुदाय का मुखिया होता था। ये यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। महालवाड़ी व्यवस्था का प्रस्ताव सर्वप्रथम 1819 में हॉल्ट मैकेंजी द्वारा लाया गया था, लेकिन 1822 में ही इसे कानूनी रूप प्रदान किया गया था। तो यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ महालवाड़ी व्यवस्था के बारे में। सबसे पहले तो बात करते हैं महाल शब्द के बारे में। देखिए, महाल का अर्थ होता है जागीर या गाँव। चाहे तो आप गाँव समझ लें, चाहे तो आप जागीर समझ लें। यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल सरल भाषा में समझा देता हूँ। चलिए मैं गाँव मान लेता हूँ। तो पूरे गाँव के लगान वसूलने की जो ज़िम्मेदारी होती थी वो किसके पास होती थी? नंबरदार के पास होती थी, या फिर कहें लंबरदार के पास होती थी। और जब भी कोई कंपनी का कर्मचारी आता था, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी का कोई भी कर्मचारी लगान लेने के लिए आता था, तो वो किसके पास जाता था? लंबरदार के पास जाता था। वो किसानों से सीधे लगान नहीं ले सकता था। यहाँ से सीधा जो संबंध किसानों और कंपनी के बीच का था वो खत्म कर दिया गया था। लॉर्ड हेस्टिंग्स के कार्यकाल 1822 में ही टेनेंसी एक्ट, जिसे काश्तकारी अधिनियम भी कहा जाता है, तो वो पास हुआ था।
लॉर्ड हेस्टिंग्स ने 1823 में अपने पद से त्यागपत्र दे दिया था। लॉर्ड हेस्टिंग्स का कार्यकाल 1813 से 1823 के मध्य में था। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, कार्यकाल 1813 से और 23 के मध्य में था। अब बात करते हैं लॉर्ड एमहर्स्ट के इतिहास पर। लॉर्ड एमहर्स्ट के कार्यकाल में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था और ये 1824 से 1826 के मध्य में चला था और इस युद्ध का अंत 24 फरवरी 1826 को हुई थी यांडबू की संधि, उससे हुआ था। तो यहाँ पे बात करते हैं यांडबू संधि की प्रमुख शर्तों पर। नंबर एक, एक अंग्रेज रेजिडेंट रंगून में रहने लगा था और एक बर्मा का राजदूत कलकत्ता में रहने लगा था। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना ही है। बर्मा का आधुनिक नाम म्यांमार है। नंबर दो, मणिपुर को स्वतंत्र राज्य घोषित कर दिया गया था इसी संधि के तहत। नंबर तीन, बर्मा के राजा को 10 लाख पाउंड क्षति के तौर पर किसको देने पड़े थे? अंग्रेजों को देने पड़े थे। तो ये तीन यांडबू संधि की प्रमुख शर्तें थीं। वैसे तो और भी थीं, लेकिन जो प्रमुख थीं वही मैंने यहाँ पर लिखी हुई हैं। लॉर्ड एमहर्स्ट के कार्यकाल 1824 में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह हुआ था, जिसका मुख्य कारण भारतीय सैनिकों ने समुद्र के रास्ते रंगून जाने से इनकार कर दिया था, क्योंकि उस समय हिंदुओं में एक प्रथा प्रचलित थी कि अगर आप समुद्र के रास्ते बाहर गए तो आपका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। इसी कारण क्या हुआ था कि सैनिकों ने समुद्र के रास्ते रंगून जाने से इनकार कर दिया था। लॉर्ड एमहर्स्ट ने 1826 में काम्बरमियर के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना भेजकर भरतपुर को अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा बना लिया था। भरतपुर आधुनिक राजस्थान में है। 1828 में लॉर्ड एमहर्स्ट वापस इंग्लैंड चले गए थे और उसके स्थान पर नया governor general lord William Bentinck को बनाया गया था। और लॉर्ड एमहर्स्ट का कार्यकाल 1823 से 1828 के मध्य में था। अब बात करते हैं लॉर्ड विलियम बेंटिक के इतिहास पर। लॉर्ड विलियम बेंटिक के कार्यकाल को शांति और सुधारों का कार्यकाल कहा जाता है। ये बहुत अच्छे से आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि शांति और सुधारों का कार्यकाल किसके कार्यकाल को कहा जाता है? लॉर्ड विलियम बेंटिक के कार्यकाल को कहा जाता है। 1806 में हुए बेलूर विद्रोह के समय लॉर्ड विलियम बेंटिक मद्रास के गवर्नर थे। अपने पिछले वाले वीडियो में मैंने इसकी चर्चा की थी बेलूर विद्रोह की। अगर आपने पिछला वाला वीडियो देखा है तो आपको जरूर मालूम होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो वो इस वीडियो के अंत में मिल जाएगा, तो उसे आप जरूर देखिएगा।
लॉर्ड विलियम बेंटिक के ही कार्यकाल में राजा राममोहन राय के सहयोग से 14 दिसंबर अठारह सौ उनतीस को एक कानून बनाकर सती प्रथा को अवैध घोषित कर दिया गया था, क्योंकि उस वक्त की वार्षिक रिपोर्टों में प्रत्येक वर्ष 700 से ज्यादा महिलाओं को सती प्रथा के नाम पर जिंदा जला दिया जाता था। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को अवैध घोषित कर दिया गया था। किसके कार्यकाल में? लॉर्ड विलियम बेंटिक के कार्यकाल में। और ये किसके सहयोग से हुआ था? राजा राममोहन राय के सहयोग से हुआ था। लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा शुरुआत में यह कानून सिर्फ बंगाल की महिलाओं के लिए लागू किया गया था और फिर बाद में बंबई और मद्रास में भी लागू कर दिया गया था। लॉर्ड विलियम बेंटिक के ही कार्यकाल में ठगी प्रथा का अंत किया गया था। ठगी प्रथा ज्यादातर मध्य प्रदेश के क्षेत्रों में होती थी, इसीलिए लॉर्ड विलियम बेंटिक ने क्या किया था कि जबलपुर में एक औद्योगिक विद्यालय की स्थापना की थी, जहां पर ठगों को शिक्षित करके उन्हें सभ्य व्यक्ति बनाने का काम किया जाता था। लेकिन आपको यहाँ पे एक बात याद रखनी है कि जिन ठगों की उम्र 18 वर्ष से कम होती थी, उन्हीं को शिक्षित करके सभ्य व्यक्ति बनाने का काम किया जाता था। लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा 1830 तक ठगी प्रथा का अंत पूरी तरह से कर दिया गया था। 1831 में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने मैसूर को अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा बना लिया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में भारतीय व्यक्तियों को सरकारी पदों पर नियुक्त करना बंद कर दिया गया था, परंतु 1833 में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने भारतीय व्यक्तियों को फिर से सरकारी पदों पर नियुक्त करना शुरू कर दिया था। तो आइए यहाँ पर थोड़ा समझ लेते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में मैं पढ़ा चुका हूँ और वो वीडियो इस वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा, तो उसे भी आप देख सकते हो। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में क्या किया गया था कि भारतीय व्यक्तियों को सरकारी पदों पर नियुक्त करना बंद कर दिया गया था, क्योंकि लॉर्ड कॉर्नवालिस ये मानता था कि भारतीय व्यक्ति घूसखोर होते हैं और बेईमान होते हैं। इसी कारण से सरकारी पदों पर नियुक्ति बंद कर दी गई थी। लेकिन 1833 में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने क्या किया कि भारतीयों को फिर से सरकारी पदों पर नियुक्त करना शुरू कर दिया था। तो अब यहाँ पे बात करते हैं 1833 के चार्टर एक्ट पर। नंबर एक, इसी एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था और भारत का पहला governor general Lord William Bentinck को माना जाता है। यहाँ पर मैं थोड़ा आपको समझा देता हूँ क्योंकि ये बहुत ही कंफ्यूज करने वाला प्रश्न है। सत्रह सौ बहत्तर तिहत्तर में वॉरेन हेस्टिंग्स को बंगाल का गवर्नर जनरल बनाया गया था, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। लेकिन सत्रह सौ बहत्तर तिहत्तर में अंग्रेजों का शासन भारत में कहाँ कहाँ था? पहला तो बंगाल में था, दूसरा मद्रास में था और तीसरा बंबई में था। तो बंबई और मद्रास के जो गवर्नर होते थे उन्हें बंगाल के गवर्नर के अधीन कर दिया गया था और इस तरह से वॉरेन हेस्टिंग्स को बंगाल का पहला गवर्नर जनरल माना गया था। और पूरे भारत का गवर्नर जनरल किसको बनाया गया था? लॉर्ड विलियम बेंटिक को बनाया गया था। किस एक्ट के तहत बनाया गया था? तो 1833 के चार्टर एक्ट के तहत बनाया गया था। बस आपको यही याद रखना है। नंबर दो, इस एक्ट के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के सभी व्यापारिक अधिकारों को खत्म कर दिया गया था। अब केवल ईस्ट इंडिया कंपनी का काम भारत पर शासन करना रह गया था। नंबर तीन, भारत में दास प्रथा को कानून के विरुद्ध घोषित कर दिया गया था। किस एक्ट के तहत? 1833 के चार्टर एक्ट के तहत। नंबर चार, इसी अधिनियम के द्वारा धर्म, जन्मस्थान, मूल वंश और रंग के आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। ये नियम बनाया गया था 1833 के चार्टर एक्ट के तहत। नंबर पांच, गवर्नर जनरल को पूरे देश के लिए एक ही बजट को तैयार करने का अधिकार भी इसी एक्ट के द्वारा प्रदान किया गया था। तो अब आपको 1833 का चार्टर एक्ट समझ में आ गया होगा। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने अफीम की खेती करने के लिए भारतीय किसानों को प्रोत्साहित किया था, क्योंकि अफीम के व्यापार से ईस्ट इंडिया कंपनी की आय में बहुत वृद्धि होती थी। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने फारसी भाषा के स्थान पर उर्दू भाषा को अदालतों की भाषा बनाया था। लॉर्ड विलियम बेंटिक के कार्यकाल 1835 में अंग्रेजी शिक्षा की नींव भारत में रखी गई थी। कलकत्ता में एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना की गई थी, जिसमें अंग्रेजी भाषा में शिक्षा देने की व्यवस्था की गई थी। लॉर्ड विलियम बेंटिक के ही कार्यकाल में मानव बलि प्रथा का भी अंत किया गया था, जिसमें भारतीय लोग अपने देवी देवताओं को खुश करने के लिए इंसानों की बलि देते थे। लॉर्ड विलियम बेंटिक के कार्यकाल में ही नवजात कन्याओं की हत्या को अवैध घोषित कर दिया गया था। उस समय हमारे देश में ये प्रथा प्रचलित थी कि जो नवजात कन्याएं होती थी उनकी हत्या कर दी जाती थी। हालांकि हत्या तो अभी भी कर दी जाती है, लेकिन उस समय ये प्रथा बहुत ज़्यादा प्रचलित थी, तो इसको अवैध घोषित कर दिया गया था। किसके कार्यकाल में? लॉर्ड विलियम बेंटिक के कार्यकाल में। और 1835 में लॉर्ड विलियम बेंटिक का कार्यकाल समाप्त हो गया था और वो वापस इंग्लैंड चले गए थे। लॉर्ड विलियम बेंटिक का कार्यकाल 1828 से 1835 के मध्य में था। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि 1828 से 1835 के मध्य में किसका कार्यकाल था? लॉर्ड विलियम बेंटिक का कार्यकाल था। और लॉर्ड विलियम बेंटिक के ही कार्यकाल को शांति और सुधारों का कार्यकाल कहा जाता है। तो इस वीडियो में Lord Hastings, Lord Amherst, Lord William Bentinck, इन तीनों के इतिहास को मैंने पढ़ाया और जितना मैंने हाईलाइट किया हुआ है ये आपको याद रखना है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि मैंने इस वीडियो में केवल उन्हीं तथ्यों को शामिल किया है जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। और जो छात्र अपने नोट्स बनाना चाहते हैं उनके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट की लिंक दी गई है, तो वहां से जाके वो अपने नोट्स बना सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।